अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question का हैशटैग टू है। और आज के इस वीडियो में भी मैं आप लोगों को चार चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question कराऊंगी, जो कि आप लोगों के आने वाले एग्जाम में पूछने की संभावना है। तो सबसे पहले मैं देखिए क्या की, इन चारों चैप्टर के टोटल Objective Question को एक जगह शांति से बैठकर इकट्ठा की। फिर मैं देखी कि कौन-कौन से Objective Question आप लोगों के एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और कौन-कौन से Objective Question आप लोगों के एग्जाम में पूछने की संभावना है। ठीक है, फिर दोनों तरह के Objective Question को मैं एक जगह इकट्ठा की और एक जगह इकट्ठा करने के बाद मैं अपने अनुभव के आधार पर उन सभी Objective Question में से एक तरह से निचोड़ निकाली और निचोड़ निकाल कर सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question को मैं अपने हाथों द्वारा लिखी, जो कि आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question को कराने जा रही हूँ। तो इतना सारा मेहनत मैं आप लोगों के लिए की, तो आप लोगों के लिए भी तो एक छोटा सा काम बनता है ना। और वो काम ये है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको धीरे से सब्सक्राइब कर देना है। फिर उसके बाद आप लोगों को एक बेल आइकन यानी कि घंटी दिख रहा होगा, उसको धीरे से दबा देना है ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और ठीक उसी के ऊपर आप लोगों को एक लाइक का बटन दिख रहा होगा, उसको भी धीरे से लाइक कर देना है। और तब लाइक करना है जब मेरा वीडियो आप लोगों को समझ में आए, पसंद आए, तभी लाइक कीजिएगा। ठीक है, और ज़्यादा पसंद आए तो दो बार लाइक मत कर दीजिएगा, क्योंकि दो बार लाइक करने से अनलाइक हो जाता है। एक ही बार लाइक किया जाता है और एक ही बार सब्सक्राइब किया जाता है। ठीक है, और भले ही पचास सौ बार शेयर कीजिए, शेयर तो हज़ार बार होता है, लेकिन लाइक एक ही बार होता है और सब्सक्राइब एक ही बार होता है। ठीक है, तो चलिए बिना देर किए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ध्यान से क्वेश्चन को देखते चलिएगा और समझते चलिएगा। चलिए, तो अब आप अपना ध्यान यहाँ पर फोकस कीजिए और हर एक एक क्वेश्चन को माइंड में फिट करते चलिए और समझते चलिए। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला सवाल है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है वो एक संगीन मसला है, सीरियस मसला है। ठीक है, दूसरा सवाल है कार्बन डाइऑक्साइड में कितना इजाफा हुआ है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस सी ओ टू गैस में कितना परसेंट की बढ़ंती हुई है, ये पूछ रहा है सवाल। तो इसका राइट आंसर, इसका जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, इकतीस परसेंट। इकतीस प्रतिशत की बढ़ंती कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू गैस में हुई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। तीसरा सवाल है ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ वर्षों में कितना बढ़ गया है, यानी कि ज़मीन का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर पिछले सौ सालों में कितना बढ़ गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, zero point seven five degree centigrade. Zero point सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड जो है ज़मीन का टेम्परेचर पिछले सौ सालों में बढ़ चुका है। ठीक है, चलिए सवाल नंबर चार है, बाल विज्ञान कांग्रेस दो हज़ार आठ हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाकिद हुआ?
यानी कि बाल विज्ञान कांग्रेस जो है वो इंडिया के किस शहर में स्थापित किया गया? तो वो था शहर दीमापुर, दीमापुर में स्थापित किया गया था। चलिए सवाल नंबर पाँच है कि क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस हुई थी 2007 में। और यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ कि जो मैं एक से लेकर पाँच तक क्वेश्चन को तैयार की हूँ, एक से लेकर पाँच तक, ये मैं एक ही चैप्टर से उठाई हूँ, ठीक है, एक ही चैप्टर से ये पांचों ऑब्जेक्टिव उठाई हूँ, क्योंकि इन पांचों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से एक नहीं तो दो, ठीक है, एक नहीं तो दो क्वेश्चन पक्का है कि आप लोगों के एनुअल एग्जाम में पूछेगा, क्योंकि मैं हर साल देखी हूँ कि ग्लोबल वार्मिंग नाम के चैप्टर में से एक नहीं तो दो क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है। तो इन पांचों क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देख लीजिए और इसको याद कर लीजिए ताकि आप लोगों का दो नंबर भी ना छूटे। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। सवाल नंबर छः है कि सर सैयद अहमद ख़ान की पैदाइश कब हुई? सर सैयद अहमद ख़ां, ठीक है, तो सर सैयद अहमद ख़ां की पैदाइश कब हुई थी? तो वो हुई थी अट्ठारह सौ सत्रह ईस्वी को, ठीक है। चलिए अगला सवाल है सवाल नंबर सात कि सर सैयद के वालिद का नाम क्या था? तो वो था मेहर मुतक्की, ठीक है, उनके पिताजी का नाम मेहर मुतक्की था। सवाल नंबर आठ है सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? यानी कि सर सैयद अहमद ख़ां का कौन सा मजमून, कौन सा ऐसे आप लोगों के सिलेबस में है, आप लोगों के बुक में है? तो वो है रया। रया नाम का मजमून जो है निबंध, वो सर सैयद अहमद ख़ां द्वारा ही लिखा गया है, जो कि आप लोगों के बुक में है, पढ़ना है आप लोगों को। चलिए सवाल नंबर नाइन है कि सर सैयद की वफ़ात कब हुई? यानी कि सर सैयद अहमद ख़ां का इंतकाल कब हुआ? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह सौ अंठानवे ईस्वी। ठीक है, सवाल नंबर दस है कि अदब के पहचान के मजमून निगार कौन है? यानी कि अदब की पहचान नाम का ये जो चैप्टर है, ये जो मजमून है, ऐसे है, इस ऐसे के लिखने वाले, यानी कि इस मजमून के मजमून निगार कौन है, लिखने वाले कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए, तो आप लोग अपने से भी बताने की कोशिश कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अब्दुल मुगनी। ठीक, चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर इलेवन है कि अदब की पहचान किस तरह का मजमून है? अदब की पहचान नाम का ये जो ऐसे है ये किस टाइप का, किस तरह का मजमून है? तो ये है तनकीदी मजमून। सवाल नंबर ट्वेल्व है कि इनमें अब्दुल मुगनी की किताब कौन है? इनमें अब्दुल मुगनी की किताब कौन है? तो वो है जादू एतदाल, ये याद रखना है। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। अगला सवाल है अब्दुल मुगनी ने किस मदरसा में तालीम हासिल किया? ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये मतलब इसको माइंड में पॉइंट करते चलिएगा क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है, एक बार पूछा जा चुका है। अब्दुल मुगनी ने किस मदरसा में तालीम हासिल की? तो वो किए थे मदरसा शमसुल हुदा में। ठीक है, चलिए अगला सवाल है सवाल नंबर फोर्टीन कि अब्दुल मुगनी के वालिद का नाम क्या था? यानी कि अब्दुल मुगनी के पिता का क्या नाम था, फादर का नाम? तो वो था अब्दुल रऊफ़, ये याद रखना है।
देखिए अगला सवाल है, भीमराव अंबेडकर के वालिदा का नाम क्या था? यानी कि भीमराव अंबेडकर के वालिदा यानी कि माता का नाम, अम्मी का नाम क्या था? तो वो था भीमबाई। ठीक है, ये तो बहुत आसान है और ये शायद पूछा जा चुका है जहाँ तक मुझे याद है, तो इसको भी इम्पोर्टेंट, ये देखा जाए तो पूरा क्वेश्चन मैं जो आप लोगों का ये क्वेश्चन करा रही हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question है, सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो सारे को ही आप लोगों को माइंड में फिट करते चलना है। ठीक है, चलिए अगला सवाल है सवाल नंबर 16 कि भीमराव अंबेडकर के वालिद फ़ौज के किस अहदे से रिटायर हुए? यानी कि भीमराव अंबेडकर के जो वालिद थे पिता, उन वो जो है फ़ौज के किस अहदे से, किस पोस्ट से रिटायर हो गए, रिटायरमेंट हो गया उनका, तो वो थे मेजर में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर 17 कि भीमराव आज़ाद हिंदुस्तान के किस अहदे पर फायज़ हुए? तो वो था वज़ीर कानून। ठीक, ये भी मतलब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी माइंड में फिट कर लीजिएगा अभी के अभी। ठीक है, अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर 18, भीमराव के वालिद का नाम क्या था? यानी कि भीमराव के पिता का क्या नाम था? तो वो था रामजी मालोजी सकपाल। ये तो आप लोगों को याद ही होगा, ये तो बहुत मतलब यूनिक नाम है तो सभी को याद हो जाता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर 19 कि बुद्ध मजहब में निर्वाण का क्या तस्वुर है? तो वो है खुदा की इरफान हासिल करना। ठीक, अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर 20 कि भीमराव की शादी किससे हुई थी? तो वो हुई थी रामाबाई से। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का चारों चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं और लाइक शेयर वगैरह तो आप लोग कर ही दिए होंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।